Under 200 sweat proof long lasting water proof Navratri special makeup look मैंने ये वाला क्रिएट करी हूँ और ये वाला वीडियो आप ज़रूर एंड तक देखना। आई होप ये वाला वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। लेकिन वीडियो में जाने के पहले hey guys this is ANISHA, welcome back to my channel evergreen with ANISHA. So चलो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, यहाँ पे मैंने पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र अप्लाई करूँगी। पहले आप चाहे कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज़ कर लेना, आपके पास जो भी मॉइस्चराइज़र है, और ये वाला मॉइस्चराइज़र ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत ही अच्छा एक मॉइस्चराइज़र है। देन यहाँ पे मैं अप्लाई करूँगी लैक्मे का ये आईब्रो पेंसिल, ये भी अंडर 200 आपको मिल जाएगा। इससे मैं मेरी आईब्रो अच्छे से ड्रॉ कर लूँगी। आप चाहिए तो कोई भी एक आईब्रो पेंसिल जो आपके पास है उससे आईब्रो कर सकते हैं। देन यहाँ पे मैं पोर इनसाइट का ये वाला पोर मिनिमाइज प्राइमर यूज़ करूँगी मेरे टी जोन एरिया पे, जहाँ पे ज़्यादातर स्वेटिंग होता है वहाँ पे मैं प्राइमर अच्छे से यूज़ कर लूँगी। आप चाहे लैक्मे का प्राइमर भी यूज़ कर सकते हैं। देन यहाँ पे मैं इनसाइट का ये कलर करेक्टर जो पैलेट है इसमें से जो कंसीलर शेड है मेरी, वो उसको लेके मैं मेरी आईब्रो को अच्छे से सेव कर लूँगी, अच्छे से ड्रॉ कर लूँगी, अच्छे से शार्प कर लूँगी, जिससे कि मेरी आईब्रो और भी अच्छा दिखे। सो, मेरे आईब्रो सेट हो गया। देन इसको मैं ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से जो कंसीलर है उस उसको अच्छे से ब्लेंड कर दे रही हूँ। देन यहाँ पे मैं आई लुक पहले करूँगी, इसके लिए मैंने आईज पे भी कंसीलर अप्लाई करके अच्छे से ब्लेंड कर ली हूँ। सो, यहाँ पे मैंने आई मेकअप के लिए स्टे क्वारी का जो ब्लश पैलेट है वो वाला पैलेट लेके एक फ्लफी आई शैडो ब्लश की मदद से आईज पे अप्लाई कर रही हूँ। पूरे आई आई लिड पे ही वही ब्लश अप्लाई कर रही हूँ स्टे क्वारी का। अच्छे से मैं धीरे धीरे अप्लाई कर कर रही हूँ। देख सकते हैं कैसे अप्लाई कर रही हूँ, पूरे लीड पे ही अप्लाई कर रही हूँ, आई लिड पे। एंड देन लैक्मे का जो आईब्रो पेंसिल था उससे उसको मैं थोड़ा सा आईलिड पे अप्लाई कर रही हूँ। देख सकते हैं किस तरीके से मैं अप्लाई कर रही हूँ। एंड देन एक फ्लफी ब्रश की मदद से दोनों आई शैडो को कलर अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ। एंड देन यहाँ पे मैं ग्लिटर्स अप्लाई करूँगी, ये वाला ग्लिटर्स, और इस ग्लिटर्स के साथ ग्लू भी आता है फ्री एकदम। और इसको इस ग्लू को अप्लाई करूँगी पहले आईलिड पे, देन मैं आईज पे ग्लिटर अप्लाई करूँगी ग्लू के ऊपर। देख सकते हैं और ये वाला ग्लिटर बहुत ही अच्छा है। मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी सब कुछ प्रोडक्ट जो जो मैं यूज़ कर रही हूँ ये वाला इस वाले लुक के लिए।
देन यहाँ पे मैं आइज़ के नीचे कॉन्सीलर अप्लाई करूँगी क्योंकि मैंने कॉन्सीलर अप्लाई नहीं करी थी। और कॉन्सीलर अप्लाई करके ही मैं वाटर लाइन पे से ही वही जो स्टेकवारी का ब्लास है वही अप्लाई कर लूँगी। एक ब्रश की मदद से आई शेडो की दोनों आइज़ पे मैं अप्लाई कर ली। देन यहाँ पे मैं शुगर का जो ग्रीन कलर का काजल होता है वो अप्लाई कर रही हूँ। आप चाहे तो ब्लैक भी यूज़ कर सकते हैं। देन यहाँ पे मैं Ny bae का ये फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ आज। ये लाइट कवरेज देता है। ये वाला फाउंडेशन बहुत ही अच्छा एक फाउंडेशन है, जिसको लाइट मेकअप करना पसंद है वो ये वाला फाउंडेशन एक बार ट्राई कर सकते हैं। इसको मैं अपने फिंगर से ही थोड़ा थोड़ा फाउंडेशन लेके मेरे फेस पे, नेक पे अप्लाई कर रही हूँ। नेक पे अप्लाई कर फाउंडेशन अप्लाई करना ज़रूरी है, मत भूलना, नेक पे फाउंडेशन अप्लाई कर लेना, नहीं तो हमारा फेस और नेक का कलर जो है डिफरेंट दिखेगा। सो अप्लाई करके मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर के मदद से अच्छे से फाउंडेशन को ब्लेंड कर रही हूँ। और ये वाला फाउंडेशन मैं पर्पल से परचेस करी थी, अंडर 200 में आपको मिल जाएगा। सेट सेट फाउंडेशन शेड का नंबर मुझे अभी याद नहीं है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप चाहे तो देख लेना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से। सो, मेरा फाउंडेशन ब्लेंडिंग डन। देन यहाँ पे मैं इनसाइड का जो कॉन्सीलर पैलेट था कलर करेक्टर, वहाँ से ही मैं कॉन्सीलर सेट के लेके यूजुअल मेरे जो हाईलाइट एरिया है वहीं वहीं पे मैं कलर करेक्ट मैंने मतलब कंसीलर को अप्लाई कर रही हूँ। और जहाँ जहाँ मेरे डार्क स्पॉट है वहाँ पे भी अप्लाई कर ली हूँ। और मैं एक सेम ही पैलेट से इसको कंटूर सेट अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि इनसाइड का जो पैलेट है उसमें से आपको contour set, colour corrector, everything मिल जाएगा। बहुत ही अच्छा एक पैलेट है, अंडर 200 में आपको मिल जाएगा। और मेरी नोज़ भी अच्छे से कंटूर कर रही हूँ, एक फ्लफी फ्लैट ब्रश की मदद से कंटूर को अप्लाई कर रही हूँ। देन एक ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से अच्छे से पहले मैं कंसीलर को ब्लेंड करूँगी, देन कंटूर को ब्लेंड करूँगी। इसके बाद मैं पॉन्ड्स की पाउडर ली हूँ। ये आपको दस रुपये में मिल जाएगा। इस पाउडर से मैं आपको मैं मेरे पूरे फेस को सेट कर लूँगी, क्योंकि मेकअप के बाद मतलब फाउंडेशन के बाद आपको पाउडर से सेट करना ज़रूरी है फेस को। सो यहाँ पे मैं पॉन्ड्स की पाउडर ली हूँ, आप चाहे तो कोई भी पाउडर ले सकते हैं। और यहाँ पे मैं स्टे क्वारी का वही ब्लश ली हूँ, एज अ ब्लश अप्लाई करी हूँ एक ब्लश ब्लश ब्रश की मदद से। और यहाँ पे मैं इनसाइड का मेकअप फिक्सर यूज़ कर रही हूँ मेकअप सेट करने के लिए। आप चाहे तो कोई भी मेकअप फिक्सर यूज़ कर सकते हैं। देन एक ब्यूटी ब्लेंडर के मदद से अच्छे से मैं पूरे मेकअप को सेट कर ली हूँ। यहाँ पे मैं इनसाइड का ये वाला हाइलाइटर अप्लाई करूँगी पहली बार, फर्स्ट टाइम, फर्स्ट इंप्रेशन बहुत अच्छा एक हाइलाइटर है, आप चाहे अभी जाके परचेस कर सकते हैं। पिगमेंटेशन बहुत ही अच्छा है, देख सकते हैं इस वाले हाइलाइटर के पिगमेंटेशन मुझे बहुत अच्छा लगा ये वाला हाइलाइटर।
यूजुअल मेरे फेस में जो हाईलाइटिंग पॉइंट है वहाँ पे मैंने हाईलाइट अप्लाई कर ली हूँ अच्छे से। एंड ये वाला स्टेकवारी का लिपस्टिक मैंने पहले अप्लाई करी, लेकिन ये वाला लिपस्टिक मेरे लुक के साथ नहीं जा रहा था, तो इसलिए मैंने मेबलिन का ये वाला लिपस्टिक अप्लाई करी हूँ। एंड then Mars का ये वाला मस्कारा मेरे लोअर लैश पे अप्लाई करी हूँ, क्योंकि अपर लैश पे मैं फॉल्स लेसेस यूज़ करूँगी, इसलिए मैंने अप्लाई नहीं करी। देन एक बड़ा सा ऑक्सीडाइज का झुमका। So this is my final look. I hope ये वाला लुक आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे तो लाइक करना एंड वीडियो के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। एंड स्टे ट्यून, मिलते हैं दूसरे कोई वीडियो पे। And thank you for watching.
ओ આવી ગઈ રાત મને ભૂલો બધી વાત પ્રેમની આ મોસમ છે अब आओ मेरे पास रह जाओ मेरे साथ પ્રેમની આ મોસમ છે मिल जाए मुझको अगर साथ तेरा तो भूलूं मैं सारा जहां जो घड़ा तारा।